पुलिस विभाग की ओर से गंगा जमुना परिसर को पूरी तरह से हटाने के लिए यहां के कई घरों को सील ठोकी गई। पुलिस की इस कार्रवाई से बाधित ज्योति राठौड़ की ओर से हाई कोर्ट में अवमानना याचिका दायर की गई। इस पर सुनवाई के बाद न्यायाधीश ए एस चांदूरकर और न्यायाधीश जी ए सानप के पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार और लकड़गंज के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक पराग थोटे को नोटिस जारी कर दो सप्ताह में जवाब दायर करने के आदेश दिए। साथ ही अदालत ने 10 सितंबर 2021 को किए गए आवेदन की वर्तमान स्थिति की जानकारी भी देने के आदेश पुलिस आयुक्त को दिए।
याचिकाकर्ता की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता राठौड़ ने कहा कि याचिका क्रमांक एक हजार एक सौ पचासी दो हज़ार पंद्रह में हाईकोर्ट की ओर से 10 सितंबर 2015 को आदेश जारी किए थे, जिसमें वर्तमान याचिकाकर्ता भी याचिकाकर्ता के रूप में शामिल थी। वर्तमान में इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट 1956 की धारा 18 एक का हवाला देते हुए याचिकाकर्ता का कमरा सील कर दिया गया है, जबकि इस तरह की कार्रवाई के लिए सर्वप्रथम याचिकाकर्ता को नोटिस दिया जाना चाहिए था। उन्हें किसी तरह का नोटिस नहीं दिया गया, जिससे उक्त याचिका में पुलिस द्वारा दिए गए शपथ पत्र के अनुसार उल्लंघन किया गया। अधिवक्ता राठौड़ ने कहा कि उस याचिका में लकड़गंज के पुलिस निरीक्षक ने शपथ पत्र दायर कर नियमों के विपरीत कोई भी कार्रवाई नहीं करने तथा याचिकाकर्ता को उसके कमरे से बेदखल नहीं करने का आश्वासन दिया था, किंतु इसका पालन नहीं किया गया। लता मौंदेकर के मकान में याचिकाकर्ता किराए से रहती है। जनवरी 2021 को पुलिस की ओर से याचिकाकर्ता को कमरा खाली करने को कहा गया था, किंतु कमरा खाली नहीं करने पर पुलिस ने 3 सितंबर 2021 को जबरन बिजली पानी कनेक्शन काट दिया, साथ ही कमरे को सील ठोक दी। इससे पूर्व किसी तरह का नोटिस आदि नहीं दिया गया। पुलिस की इस कार्रवाई के खिलाफ आयुक्त के पास आवेदन दिया गया, जिसमें कार्रवाई से पहले उसे अपना पक्ष रखने का प्राकृतिक न्याय नहीं देने की जानकारी दी गई, लेकिन पुलिस आयुक्त की ओर से भी कोई न्याय नहीं मिलने से मजबूरन हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा है।